नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Better Zindgi में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको अपने घर की चाबी को कौन से स्थान पर रखना चाहिए जिससे माता लक्ष्मी जी सदा सदा के लिए दोस्तों आपके घर में विराजमान हो जाएं, सदा सदा के लिए माता लक्ष्मी जी का आपके घर में आगमन हो जाए। लेकिन दोस्तों, उससे पहले कुछ और बातों को जान लेते हैं। दोस्तों, हम अपने पूजा घर में पूजा पाठ करते हैं और मूर्ति आदि रखते हैं। दोस्तों, मूर्ति का क्या महत्व होता है, आज हम आपको इस वीडियोस के माध्यम से और बताएंगे। दोस्तों, जिस घर के पूजा घर में एक साथ ये दो मूर्तियां होती हैं, वहां पर बनता है राजयोग और दुनिया आपके कदमों में आ जाती है। कहने का तात्पर्य ये है कि दोस्तों, आपके घर में सुख समृद्धि आ जाती है जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते, जिसकी आपने मनोकामना मांगी है। घर के पूजा घर में हमें पूजा पाठ करनी होती है, पूजा पाठ भी करते हैं और पूजा पाठ के माध्यम से कुछ चीज़ें देखने और मनाने की आदि के प्रयत्न करते हैं ताकि हम उस पूजा का फल पूरा पा सकें और हम उसी अनुरूप घर के अंदर मूर्ति आदि लगवाते हैं ताकि हम उन देवी देवताओं को दोस्तों सुंदर मुख से देख सकें, उनका आशीर्वाद प्राप्त कर सकें। लेकिन दोस्तों, अगर हम अपने घर के पूजा घर में इन मूर्तियों के साथ अन्य मूर्ति भी रखते हैं तो निश्चित तौर पर हमारी किस्मत बदल जाती है और देखते ही देखते हमारे जीवन के अंदर की सारी कंगाली समाप्त हो जाती है। तो बात करते हैं उन मूर्तियों के बारे में। दोस्तों, आखिर कौन सी दो मूर्तियां एक साथ में आपको रखनी चाहिए ताकि उसका सच्चा सर्व सुख आपको प्राप्त हो सके। और सबसे पहले हम किसी मूर्ति की बात करें तो दोस्तों, अगर आप श्री कृष्ण के भक्त हो और बाल गोपाल की मूर्ति रखते हो तब आपको भगवान श्री कृष्ण के साथ माता रानी राधा जी की मूर्ति भी आपको ज़रूर रखनी चाहिए। या श्री कृष्ण को आपके घर में तस्वीर है जो, तो उसके साथ साथ दोस्तों तस्वीर संयुक्त जोड़ के आपको रखनी चाहिए। दोस्तों, ये प्रेम और एकता की ऐसी अनोखी मिसाल है जिस घर में इन दोनों की तस्वीर होती है, समझ लीजिए उस घर के अंदर किसी भी प्रकार का गृह कलेश नहीं होता है। पति पत्नी और परिवारजनों के बीच दोस्तों काफ़ी ज़्यादा परंपराएं रहती हैं और घर में धन में काफ़ी ज़्यादा वृद्धि होती है। इसलिए ये ज़रूरी माना गया है दोस्तों, अगर आप भी इन मूर्तियों को रखते हैं तो निश्चित तौर पर आपके जीवन में अपने आप ही फ़ायदा प्राप्त हो जाता है। दोस्तों, कई लोग अपने घर में माता लक्ष्मी की पूजा करते हैं तो सोचते हैं कि भगवान विष्णु जी की भी पूजा करें या ना करें, या फिर उनकी मूर्ति रखें या ना रखें। दोस्तों, हमेशा भगवान श्री विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की पूजा आपको एक साथ करनी चाहिए। दोस्तों, देवी देवता में दोस्तों महादेव भी भगवान विष्णु और भगवान श्री दोस्तों ब्रह्मा जी तीनों ही देवताओं में सर्वप्रथम माने जाते हैं और त्रिदेवों में भगवान विष्णु जी की पूजा की जाती है। तो अगर आप अपने घर के पूजा घर में लक्ष्मी नारायण की संयुक्त रूप से पूजा करते हैं तो निश्चित तौर पर आपके घर में दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की होने लगती है। इसलिए आप भगवान विष्णु जी के साथ साथ माता लक्ष्मी जी की पूजा करें। दोस्तों, अगर माता लक्ष्मी जी अकेली तस्वीर है तो आपको उनके बाएं तरफ भगवान श्री गणेश जी और भगवान श्री कुबेर जी की मूर्ति या तस्वीर अपने घर के मंदिर में ज़रूर रखनी चाहिए। अगर आप माता लक्ष्मी जी के बाएं तरफ भगवान श्री गणेश जी की मूर्ति रखते हैं या तस्वीर लगाते हैं तो आपको निश्चित तौर पर लाभ प्राप्त होता है और देखते ही देखते आपके जीवन के अंदर घर की कंगाली समाप्त होने लगती है। और धन प्राप्ति के लिए आप लक्ष्मी गणेश जी की संयुक्त रूप से पूजा करनी चाहिए। कहा जाता है कि माता लक्ष्मी धन देती हैं और श्री गणेश जी रिद्धि सिद्धि का भंडार और वृद्धि का विकास करते हैं। इसी वजह से इनकी पूजा बहुत ज़रूरी मानी जाती है। और दोस्तों, कई लोग पूछते हैं कि अपने घर में हनुमान जी की तस्वीर या मूर्ति रखें या ना रखें, या उनकी पूजा करें या ना करें। दोस्तों, आपको निश्चित तौर पर हनुमान जी की अन्य देवी देवताओं के साथ में भी आप मूर्ति या तस्वीर रख सकते हैं। किसी प्रकार कोई दोहराए नहीं करना चाहिए। आपके दोस्तों ऊपर हनुमान जी क्रोधित होंगे या ना होंगे। इसके अलावा आप प्रभु श्री राम की भी तस्वीर अपने घर के पूजा घर में रखते हैं तो आप हनुमान जी की तस्वीर रखें या ना रखें, हनुमान जी की निमित्त किसी भी प्रकार की दोस्तों पूजा या पाठ करना हो तो आप प्रभु श्री राम की तस्वीर जरूर रखें। दोस्तों, भगवान श्री राम के अनंत भक्त हनुमान जी हैं और निश्चित तौर पर आपको उतना ही आशीर्वाद प्राप्त होता है जितना कि आपको हनुमान जी की मूर्ति या तस्वीर का पूजन करने से होता है। या फिर आप क्या करें, श्री राम दरबार की तस्वीर अपने घर में लेकर आएँ और श्री राम दरबार की दोस्तों तस्वीर का पूजन करें, या उनकी मूर्ति या उनकी भी किसी भी प्रकार की कोई चीज़ आपके पास है तो आप उसका पूजन करें। इसमें आपके सारे देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होगा। हनुमान जी से लेकर माता सीता का भी आपको जो है आशीर्वाद प्राप्त होता है। दोस्तों, निश्चित तौर पर अपने घर के पूजा घर में एक साथ ये तस्वीर रख सकते हैं, आपके जीवन में राजयोग की प्राप्ति होती है। इसी तरह दोस्तों, अगर आप अपने घर के पूजा घर में या किसी अन्य स्थान पर अगर कोई तस्वीर रखते हैं और उसे लगाकर अपने घर में लाभ प्राप्त करना चाहते हैं तो निश्चित अपने घर में आपको त्रिदेव की मूर्ति जरूर रखनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों ब्रह्मा, विष्णु और महेश, इन तीनों की दोस्तों आपको संयुक्त रूप से तस्वीर घर के मंदिर में रखनी चाहिए। माना जाता है कि इन तीनों देवी देवताओं की एक साथ दर्शन करने से हमारे बड़े से बड़े कार्य, बड़े से बड़े कष्ट दूर हो जाते हैं। दोस्तों, इसी वजह से इन तीनों देवों की तस्वीर मूर्ति लाकर आपको पूजा घर में जरूर रखनी चाहिए। अब बात करते हैं कि कुछ ऐसी तस्वीरें होती हैं, जब ऐसी मूर्तियां होती हैं जिनको आपको अपने घर के पूजा घर में स्थान में नहीं रखनी चाहिए। दोस्तों, तो ऐसी भी मूर्तियां हैं, लेकिन इस वीडियो में बात नहीं करेंगे, अगली वीडियो में बात करेंगे। लेकिन अब हम बात कर लेते हैं कि दोस्तों आखिर आपको अपने घर में दोस्तों, किस स्थान पर चाबी को रखना चाहिए, अपने घर की चाबी को आपको कहाँ पर रखना चाहिए, कैसे रखना चाहिए, उसकी अब हम बात कर लेते हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोग यही सवाल दोस्तों लेकर आए हैं, तो इस सवाल का हम आपको जवाब दे देते हैं। देखिएगा, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो आपके घर का मेन दरवाज़ा होता है, मेन गेट होता है, अगर आप वहाँ पर दोस्तों जो है चाबी लगाते हैं या ताला लगाते हैं, तो दोस्तों उस चाबी को ले जा कर के आपको उत्तर दिशा या पश्चिम दिशा में रखना चाहिए, क्योंकि उत्तर दिशा में भगवान वास करते हैं और उत्तर दिशा में दोस्तों तस्वीरें रखी जाती हैं। तो आपको दोस्तों क्या करना है, उत्तर या पश्चिम दिशा में रखना है। अगर आपके घर के अंदर या दोस्तों आपकी तिजोरी की चाबी है या आपके कमरों की चाबी है, तो आपको क्या करना है, उन चाबी को दोस्तों आपको जो है माता लक्ष्मी के चरणों में रख देना है। यानी कि आपके घर में जहाँ पर आप पूजा पाठ करते हैं वहाँ पर माता लक्ष्मी जी की तस्वीर होती है, उनके नीचे आपको दोस्तों रख देना है अपने दोस्तों कमरों की चाबी को या तिजोरी की चाबी को। इससे क्या होता है, उससे काफ़ी ज़्यादा लाभ मिलता है। माता लक्ष्मी सदा सदा के लिए आपके घर में विराजमान हो जाती हैं। माता लक्ष्मी जी का सदा सदा के लिए आपके घर में वास हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, इसे हल्के में ना लें, क्योंकि दोस्तों जी काफ़ी ज़्यादा कठिन भी सवाल है और दोस्तों काफ़ी ज़्यादा सरल भी सवाल है। कुछ लोग इसे करते भी हैं, कुछ लोग नहीं करते हैं, और जो लोग करते हैं तो उनके घर में माता लक्ष्मी जी का आगमन हो जाता है और सदा सदा के लिए माता लक्ष्मी जी उस घर में विराजमान हो जाती हैं। तो आज की वीडियोस में बस इतना ही। वीडियो पसंद आए वीडियोस को लाइक कर दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तब तक के लिए धन्यवाद। मिलते हैं आने वाले एक और नई इंटरेस्टिंग एंड ख़ास वीडियोस में।